Assalamu alaikum friends. Hope all of you are in good spirit and doing well. हम कंटिन्यू करेंगे प्रोटोजोन CLASSIFICATION। आज हम जो हमारे दो फाइलाज रह गए हैं, सब फाइलाज रह गए हैं, उनके बारे में बात करेंगे। हमने देखा कि फाइलम प्रोटोजोआ जो है इसके चार सब फाइलाज हैं। पहला है सरकोमेस्टिगोफोरा, दूसरा है स्पोरोजोआ और तीसरा सब फाइलम है नाइडोस्पोरा। फोर्थ वन जो है वो है सब फाइलम सीलोफोरा। तो पहले दो सब फाइलाज जो है उनके बारे में हमने डिटेल में बात की है और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस भी किए हैं। उम्मीद है कि आपने वो सब चीज़ें जो है स्टडी की होंगी और उनको याद भी किया होगा। वो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, <clears throat> सब फाइलम नाइडोस्पोरा जो है, पहले ये है कि नाइडोस्पोरा इनका नाम क्यों है। ये सब फाइला इसके जो मेंबर्स हैं इस सब फाइलम के, वो स्पोर्स बनाते हैं और उन स्पोर्स जो है उनके स्पोर्स में जो है फिलामेंट्स होते हैं। नाइडो का मतलब होता है थ्रेड या फिलामेंट। तो these the members of this subphylum have spores with filaments, that's why this group has been named as Cnidospora. ठीक है ना। चलिए, अब नाइडोस्पोरा जो सब फाइलम है इसके दो क्लासेस हैं। पहला क्लास है मिक्सोस्पोरिडी या मिक्सोस्पोरिडी। तो मिक्सोस्पोरिडी जो क्लास है इसकी प्रॉपर्टीज़ के फीचर्स ये हैं कि इस क्लास के जो स्पोर्स होते हैं वो लार्ज साइज़ के होते हैं और हर स्पोर में टू टू थ्री वैल्व्स होते हैं, वैल्व्स। और एक बात है कि ये स्पोर्स जब बनते हैं तो ये बनते हैं फ्रॉम मल्टी न्यूक्लिएट सोर्सेज, इनका ओरिजिन मल्टी न्यूक्लिएट सोर्स से होता है। उसके बाद इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये मिक्सोस्पोरिडी के जो मेंबर्स हैं ये फिश पैरासाइट्स हैं, ये सारे फिश पैरासाइट्स हैं। एग्जाम्पल आप याद रखेंगे Myxidium, Myxidium is one of the example. चलिए मैं इसको मार्क करता हूँ, ये है मिक्सिडियम। और दूसरे एग्जाम्पल है सेराटोमिक्सा, मिक्सिडियम एंड सेराटोमिक्सा। ये क्या है? ये मिक्सोस्पोरिडी के मेंबर्स हैं। क्या प्रॉपर्टीज हैं? इनमें लार्ज स्पोर्स होते हैं, हर स्पोर में टू टू थ्री वैल्व्स होते हैं और इनका ओरिजिन मल्टी न्यूक्लिएट है। डन। उसके बाद दूसरा जो क्लास है नाइडोस्पोरा का वो है Microsporidia. Very very important class, याद रखिए माइक्रोस्पोरिडी। माइक्रोस्पोरिडी इसके फीचर्स क्या हैं? यहाँ पर स्पोर्स स्मॉल साइज के होते हैं, स्मॉल स्पोर्स, और इन स्पोर्स का ओरिजिन यूनिन्यूक्लिएट होता है, जहाँ से ये यूनिन्यूक्लिएट न्यूक्लियस से बनते हैं, सिंगल न्यूक्लियस से बनते हैं, और इन स्पोर्स में एक सिंगल वैल्व होता है।
मिक्सोस्पोरिडी के जो मेंबर्स हैं वो parasites of arthropods and vertebrates हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट मिक्सोस्पोरिडी का मेंबर जो बहुत ही कॉमन है, जिसका नाम आपने बहुत बार सुना होगा, वह है नोसीमा। आपने सुना होगा हनी बी में जो प्रोटोजोअन डिजीज़ करता है उसका नाम क्या है? नोसीमा एपिस। इसी तरह से जो सिल्क वर्म है उसमें एक डिजीज़ होती है पेब्रीन। वो पेब्रीन का कॉजेटिव एजेंट कौन है? एक माइक्रोस्पोरिडियन प्रोटोजोअन है, उसका नाम है नोसीमा बॉम्बिसिस। तो नोसीमा इज इंपॉर्टेंट. नोसीमा क्या है? ए माइक्रोस्पोरिडियन। जो ही माइक्रोस्पोरिडियन की बात करेंगे तो ये क्या है? नाइडोस्पोरा, सब फाइलम नाइडोस्पोरा। और जब नाइडोस्पोरा जहन में आता है तो आपको आपको याद होना चाहिए कि नाइडोस्पोरा जो है it is a sub phylum of protozoa. Okay, चलिए अब उसके बाद है लास्ट सब फाइलम सीलियोफोरा। सीलियोफोरा जो सब फाइलम है इसके जो मेंबर्स हैं उनके कैरेक्टर्स क्या हैं? कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये है कि उनमें cilia as locomotory and feeding organ होता है। Cilia is an organ of locomotion and feeding. Life के किसी ना किसी स्टेज पे ये ज़रूर होगा सीलिया इनमें। सब फाइलम सीलियोफोरा का सिर्फ एक क्लास है Ciliata, Ciliata single class Ciliata. अब ये क्लास सीलिएटा जो है इसके जो मेंबर्स हैं उनका एक इंपॉर्टेंट फीचर ये है कि वो डाइन्यूक्लिएट होते हैं और न्यूक्लियर जो है डायमॉर्फिक होते हैं। आपने पैरामीशियम की एग्जांपल कभी पढ़ी, पढ़ी होगी ना, पैरामीशियम में दो न्यूक्लियस होते हैं, micro nucleus and macro nucleus. इसको हम वेजिटेटिव न्यूक्लियस भी कहते हैं, एक न्यूक्लियस एक को रिप्रोडक्टिव न्यूक्लियस कहते हैं। जो न्यूक्लियस सेल के मेटाबॉलिज्म को, सेल की एक्टिविटीज़ को देखता है उसको हम वेजिटेटिव न्यूक्लियस भी कहते हैं। और इनमें और एक बात है, ये बाकी प्रोटोजोन्स में भी है कि कंट्रैक्टाइल वेक्यूल्स भी होते हैं। चलिए ठीक है, अब एग्जाम्पल्स क्या है सीलिएटा की? कॉमन एग्जाम्पल्स, पैरामीशियम आपने सुना है, पैरामीशियम कॉर्डेटम, पैरामीशियम ऑरेलिया। तो paramecium is a ciliate, Ciliophora. इसी तरह से डाइडिनियम, हाँ, इसी तरह सिटेंटर, सिटेंटर फ्री लिविंग भी होता है और सिसाइल भी होता है, बंद भी होता है एक जगह और फ्री लिविंग भी होता है, दोनों, ये भी एक सीलिएट है। और एक इंपॉर्टेंट पैरासिटिक जो सीलिएट है वो है बैलेंटीडियम। बैलेंटीडियम की बहुत सारी स्पीशीज़ हैं जो ह्यूमन बींग्स को जो है ह्यूमन बींग्स में एज पैरासाइट रहता है, वो है बैलेंटीडियम कॉलाई, बैलेंटीडियम कॉलाई। ठीक है, इस तरह से हमारा प्रोटोजोन का क्लासिफिकेशन कंप्लीट होता है। बहुत ही सिंपल वे में मैंने आपके साथ क्लासिफिकेशन को शेयर किया और I hope कि आपको याद रहा होगा। अब देखिए ड्यूरिंग क्लासिफिकेशन जो भी इंपॉर्टेंट प्रोटोजोन्स हैं मैंने उनको जो है मेंशन किया है और उनके कुछ फीचर्स, अगर वो पैरासाइट्स हैं तो किस टाइप की डिजीज़ करते हैं उसको भी हमने डिस्कस किया है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट प्रोटोजोन्स हैं, हालांकि ये हमने डिस्कस किए हैं लेकिन फिर भी मैं इनको रिपीट करना चाहता हूँ।
नॉक्टिल्यूका एक इंपॉर्टेंट प्रोटोजोन है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, एक तो ये डायनोफ्लैजलेट हैं, फ्लैजलेट हैं तो किस में आएगा? सब फाइलम सार्कोमेस्टिगोफोरा में। सुपर क्लास क्या होगा? मेस्टिगोफोरा। क्लास क्या होगा? फाइटोमेस्टिगोफोरा या जू मेस्टिगोफोरा? बोलिए, कमा पता है ना आपको क्या है? फाइटोमेस्टिगोफोरा। ओके, जहाँ हमने वॉलवॉक्स की एग्जांपल, यूग्लिना की एग्जांपल, बहुत सारे एग्जांपल्स दी, सेरेटियम की एग्जांपल्स दी, गुआनिया लैक्स की एग्जांपल दी। नॉक्टिल्यूका ना इसके बारे में इंपॉर्टेंट क्या है? It's bioluminescent, it's bioluminescent. ये बेसिकली स्पोर्स बनाता है ड्यूरिंग जो है बडिंग होती है इसमें, और स्पोर्स, वो स्पोर्स बायोल्यूमिनेसेंट होते हैं, उन, उनमें they act as luciferin substrate, और फिर एक एंजाइम निकलना लूसीफरेज जो उसको रिएक्ट करता है, वहाँ से लाइट इमिट होती है ड्यूरिंग नाइट। ठीक है, फिर है जियार्डिया। जियार्डिया का कॉमन नेम है grand old man of intestine, grand old man of intestine. तो जियार्डिया इंटेस्टाइनैलिस ह्यूमन बींग्स में डायरिया करता है, डायरिया डिजीज। फिर है आर्सिला। तो आर्सिला जो है ना, ये एक सार्कोडीन है, मतलब सार्कोडीन जो सुपर क्लास है, ओके, तो उसमें आ, क्या नाम है, सार्कोडीन्स में अमीबा भी आता है, राइजोपोडिया जिसको, जिसका हमने क्लास रखा है राइजोपोडिया, तो उसी में आर्सिला भी आता है। तो आर्सिला जो है ये एक सार्कोडीन है, इसमें अमीबा एज लोकोमोटरी ऑर्गन है। अब इसके बारे में इंपॉर्टेंट बात यह है कि it secretes, इसके अराउंड एक शेल बनाता है which is made up of pseudochitin. Pseudochitin क्या है? एक प्रोटीनिशियस सब्सटेंस है, प्रोटीनिशियस सब्सटेंस। और एक बात, आर्सिला में जो ओपनिंग होती है, माउथ लाइक ओपनिंग, उसको पाइलोम कहते हैं, P Y L O M E, pylome. ठीक है, फाइन। उसके बाद इंपॉर्टेंट और एक चीज़ है, वो है रेडियोलेरियन ऊज। अब रेडियोलेरियंस जो है ना, जैसे फोरामिनिफेरन्स है, इसी तरह रेडियोलेरियंस भी सार्कोडीन्स है, राइट। ये मरीन है और प्लैंकटनिक है। प्लैंकटनिक का मतलब है they drift along with the currents of water. इनका, इनके बारे में इंपॉर्टेंट बात यह है कि इनका आउटर शेल जो बना होता है ना, वो बना होता है सिलिका का, S I O two, silicon dioxide है, सिलिका या स्ट्रोंशियम सल्फेट, स्ट्रोंशियम सल्फेट का बना होता है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? जब इनकी डेथ होती है रेडियोलेरियंस की, they sink down to the bottom of this ocean, और वहाँ पर ये जो ये मास जमा हो जाता है, ये इनकी डिपोजिशन हो जाती है, उसको कहते हैं रेडियोलेरियन ऊज। ये रेडियोलेरियन ऊज से ट्रिपोली स्टोन भी बनती है। Tripoli stone is made up of radiolarian ooze. ये ट्रिपोली स्टोन जो है इसको फिर ग्राइंड करके पाउडर फॉर्म में इसको रबिंग में इस्तेमाल होता है, मतलब डिफरेंट जो है फंक्शन इसकी हैं फिर पाउडर फॉर्म में। फाइन। उसके बाद है इंपॉर्टेंट एक, एक और ग्रेगेरिना।
अब ग्रिगेरिना के स्पोरोजोन है, जैसे मोनोसिस्टिस है, ग्रिगेरिना है, जैसे बाकी फिर टॉक्सोप्लाज्मा है, प्लाज्मोडियम है, इमीरिया है, इसी तरह से ये भी स्पोरोजोन है। और ये ग्रिगेरिना क्या है, it is an intestinal parasite of arthropods में ग्रासहोपर्स हैं, कॉकरोच एट्सेट्रा है। चलिए फ्रेंड्स, होप कि प्रोटोजोन क्लासिफिकेशन अब कंप्लीट होगी। होप कि इससे आपको बेनिफिट मिला होगा। आप ज़रूर इसको पढ़िए, याद रखिए और इंशाअल्लाह एग्ज़ाम में कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम हो या कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, इसमें इंशाअल्लाह जो भी क्वेश्चंस आएंगे in they will help you qualify that your exam. All the best.